गर्स लोग एक और जो यह बीख होता है ना गुस्सा आज कल की लड़किया नो बड़ी बिखिया जाती है तो इसे देखेंगा हुँँ आई इसे करते हैं बताई भगवान अगर कहीं अंचाई का छोड़ दिया तो दिक्कते हो जाएगा तो इसे आप बीख मत किया किजिए ज आप लोग भी किसी से भी एप करने से पहले एक बार उसको चक लिया किजिए कि यह सब्द मेरे लिए अच्छे है की नहीं एक बर क्या था कि हम क्लास में पढ़ाते हैं लड़किया लेट हो जाए जो लड़किया देख रही उनको पता होगा अगर लड़की गलती से भी क्ल लड़की बोली कि सर बताईए ना हम लोग 10 मिनट लेट कर देते हैं तो आप इतना बोलते हैं आज आप इतना लेटा है लेकिन आपको तो बोलने बाला कोई है नहीं है इंडिके लोड़की अब को बोलना ही चाहती थिए कि आप क्यों लेट आ रहे है लेकिन जरा सोची है अगर वही कहती कि हम लेट आते हैं तो बोलते हैं आप लेट आएंगे तो कोई नहीं बोलेगा क्या है बात तो सेम है लेकिन इतना बहतरी इंधंग से बोली न कि हमको खुदी रियलाइज हो गया अगर आपको बोलने का तरीका आगया तो आप किसी को डाट भी दीजएगा तो उसको समझ में नहीं आएगा कि चोच्छा हमको डाट रहती हो लेकिन कितना घूमा के डाट तो गुस्सा पर कंट्रोल कीजएगा आप जुनिया में कभी किसी को खुस नहीं रख सकते हैं और लगभ मतंत से चाइणा बॉडर पर क्या हो रहा है कहां क्या हнего रहा है इतना ब्हुतरी अपको बता देते हैं को ब चाया को कि कि या किए एक लड़का किमेंट कीए इनका कमेंट देखें हम जानस्पुज के सामने ला है लिए लिए कि头 पाकिस्तान को ठ्रांस्पर करेगा आप ज़रा देखिए, यह बारे में कुछ नहीं पता है, पतना में आज भी अगर किसी को blood घट जाता है, तो मेरे पास आता है, अनात बच्चों को हमारे पास भेज दिया जाता है, यह हमारे बारे में कुछ नहीं जानते हैं, यह अपनी mentality दर्सा आ रहा है, अब एक normal आदमी क यह रहेगा, या तो इसको भी गाली देगा, या तो इसको ब्लॉक कर देगा, हम ना इसको गाली दिये, ना इसे ब्लॉक कर दिये, इनको आराम से जवाब दिये, कि भगवान ना करे, बट लाइफ में आपको कभी मेरी help चाहिए हो, तो बोलिएगा, I am Indian Muslim, मुझे आप से द वो लोग उसमें कमी निकाल देते हैं, और इस तरह के घटिया लोग 1-2% है, बाकी 98% लोग अच्छे हैं, लेकिन समस्या क्या है, कि वो 98% लोग सांती से रहते हैं, यही तो खचरही करते हैं, यह दिख जाते हैं, तो हमें लगता है, पूरी समाज खराब हैं, नहीं गाउ, ईसे लोग किवल 2% हैं, और इनें suffiatic% कर सकता है, यह लोग कभी नहीं सूद रहेंगे, तो यह हर जगा मिलेगें, गाउ में मिलेगें, सहर में मिलेगें, हर religion मैं ऐसे मिलेगें, तो आपको ना बात करने का तह्जीब होना चाहिए, जिस दिन आपको अपनी बुराई सहने क आदत हो जाए आपको तकलीफ सुनने की आदत हो जाए जिस दिन आपको कोई गाली दे और आपको गुसा ना आ जाये याद रखेएगा उस दिन आप बड़े हो गए उस दिन समझ्जी एगा कि हम बड़े हो गए अब नए वरना ऐसा नहीं कि दाड़ी मुछ आ गए है आप ब जिन्दा है केवल अपने जुबान पर आप कंट्रोल रखें